नमस्कार, जय हिंद। तो देखिए Ugc net 2022 की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, इस बार आएंगे तीन कॉम्प्रीहेंशन। तो क्या पैटर्न चेंज है? अगर पैटर्न चेंज है तो कैसे सॉल्व करना है पूरा आपको इसमें बताया जाएगा। आप सभी को पता है कि जो कॉम्प्रीहेंशन होता है वो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है पेपर वन पेपर टू के लिए। तो तीन कॉम्प्रीहेंशन कैसे आते हैं? तो देखिए, पेपर वन में आता है एक कॉम्प्रीहेंशन और पेपर टू में आते हैं दो कॉम्प्रीहेंशन। देखिए, जब आप 2019 में जब सिलेबस चेंज नहीं हुआ था, उससे पहले की अगर मैं बात करूँ तो वहाँ पे पेपर वन में ही आता था कॉम्प्रीहेंशन, पेपर टू में बहुत कम रेयर चांस थे आने के, आते थे लेकिन कम आते थे। लेकिन अभी क्या है, जब से 2019 में सिलेबस चेंज हुआ है, आप 19, 20, 21 का पेपर उठा के देखिए, पैटर्न चेंज हुआ है। वहाँ पे तीन कॉम्प्रीहेंशन कर दिए गए हैं, एक कॉम्प्रीहेंशन पेपर वन का और दो कॉम्प्रीहेंशन आते हैं पेपर टू में। अब देखिए, एक कॉम्प्रीहेंशन में क्या है कि पांच क्वेश्चन होते हैं। जैसे मान लीजिए फ़र्ज करिए पेपर वन है, पेपर वन में एक कॉम्प्रीहेंशन है, तो एक कॉम्प्रीहेंशन में देखिए पांच क्वेश्चन होते हैं जिसके दो नंबर हैं, तो पाँच कोई दो से करे तो दस नंबर हो गए। ऐसे ही अगर आपका पेपर टू है, उसमें दो कॉम्प्रीहेंशन तो दस क्वेश्चन है तो दो, उसे दो से मल्टीप्लाई कर तो बीस नंबर हो गए। यानी कि कुल मिला के मैं बात करूं, पेपर वन के पाँच क्वेश्चन कॉम्प्रीहेंशन के और पेपर टू के दो कॉम्प्रीहेंशन के दस क्वेश्चन, ये पंद्रह क्वेश्चन जो हैं ये आपके तीस नंबर एग्ज़ाम में पक्के कर देंगे। अब देखिए, जो आपका एग्ज़ाम है वो होता है हंड्रेड मार्क्स का होता है paper two, fifty sorry two two hundred marks का होता है पेपर टू और हंड्रेड मार्क्स का होता है पेपर वन, तो थ्री हंड्रेड मार्क्स का होता है ना इसमें। तो थ्री हंड्रेड मार्क्स में से देखिए आपका जो तीस नंबर आपके पक्के हो जाएंगे कॉम्प्रीहेंशन से ही, क्योंकि अगर आप पाँच सवाल इसमें सही कर देंगे, दस सवाल इस, दस सवाल इसमें सही कर देंगे, आपके तीस जो क्वेश्चन है फ्री के बिल्कुल सही हो जाएंगे। आप कोई भी पेपर उठा के देख लीजिए, पेपर वन में तो एक COMPREHENSION है ही है, पेपर टू में दो COMPREHENSION आते हैं जिसे स्टूडेंट लाइटली ले लेते हैं। अब COMPREHENSION देखिए फ्री के सवाल क्यों हैं, आपको एक पैराग्राफ दिया होता है, उसमें पांच सवाल होते हैं, सॉल्व करने हैं, सभी कुछ उसमें आपको मिलता है। लेकिन इसे करने का ट्रिक है, तो ट्रिक कैसे करना है, सॉल्व करना है, आपको मैं पूरा बताऊंगा। आप देखिए, आप किसी ने गौर नहीं किया होगा, लेकिन तीन COMPREHENSION आते हैं, बाकी आप जितना मर्जी जोर लगा लीजिए, लेकिन अगर आपने ये पंद्रह क्वेश्चन सही कर लिए, आपके तीस नंबर पक्के हो जाएंगे फ्री के। अभी आपको मैं डेमो के तौर पे करके दिखाऊंगा कि आपको कैसे सॉल्व करना है, जिस प्रकार से आप आसानी से क्वेश्चन का आंसर जो है वो ढूंढ सकते हैं। देखिए, दो तरीके होते हैं हमेशा, या पहले आप पैराग्राफ पढ़िए फिर क्वेश्चन आंसर करिए, या दूसरी तरफ पहले क्वेश्चन आंसर पढ़िए फिर पैराग्राफ पढ़िए, आपको आसानी से हो जाएगा। तो पूरा ट्रिक आपको बताऊंगा जिससे आपके तीस नंबर पक्के हो जाएंगे।
ठीक है, तो आप इसे गौर से देखिए पूरी वीडियो को, वीडियो बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल है। सो ये पूरा जो पैटर्न है देखिए ये ऑफिशियली यहाँ पे चेंज नहीं किया गया, लेकिन यूजीसी ने धीरे धीरे चेंज किया कि ताकि जो स्टूडेंट हैं वो इसे कर पाएँ। जो इसे समझ गया वो आसानी से कर लेगा, जो नहीं समझा वो अटक जाएगा। तो अभी कैसे सॉल्व करना है आइए एक बार देख लेते हैं। इस बार Ugc net 2022 की तैयारी करिए और सक्सेस पाइए PAPER 1 में स्पेशल कोर्स के साथ, जिसमें आपको मिलेगा स्पेशल फीचर, जिसमें आपको मिलेगा 10 यूनिट का complete video, PDF notes. Monday to Friday होगी 5 दिन क्लासेस, सैटरडे होगा आपका रिवीजन, संडे होगा weekly test, unit wise test, mock test, previous question, सब कुछ आपको इसमें करवाया जाएगा। ना तो कोई बुक पढ़नी है, ना ही कोई नोट्स बनाने, सब कुछ फुली अपडेटेड इसमें होगा। इसकी कॉस्ट है ओनली 1650 रुपये। कोर्स की validity है 1 साल के लिए। तो जल्दी से इस नंबर पे कॉन्टैक्ट और व्हाट्सअप करिए, पूरी जानकारी मिल जाएगी। और फ्री डेमो क्लासेस के लिए अभी डाउनलोड करिए Study Bharat mobile app, इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
एज ए डेमो आपको मैं यहाँ पे पैसेज हम पहले पढ़ेंगे, उसके बाद क्वेश्चन आंसर सॉल्व करेंगे। सो देखिए पैसेज पढ़ते हैं। देखिए देखिए यहाँ पे पैसेज में लिखा है graduation is a only milestone in a life journey, it does not mark the end of our education road. अब देखिए ये कहते हैं कि जो ग्रेजुएशन होती है वो हमारी लाइफ जर्नी का, जो हमारा जीवन है, जो हमारी लाइफ जर्नी है, उसका एक माइलस्टोन है। माइलस्टोन होता है मील का पत्थर। देखिए जब भी आप सड़क पे जाते हैं तो देखिए ऐसा पत्थर बना होता है ना वहाँ पे, ऐसे करके, है ना, तो ऐसे ऐसे पत्थर बना होता है वहाँ पे। तो ऊपर ऐसे सफ़ेद, ऊपर पीले रंग का, नीचे सफ़ेद कलर का होता है ना, लि-, लिखा होता है जैसे कि, अ, जैसे आप मान लीजिए दिल्ली जा रहे हैं तो वहाँ पे लिखा होता है कि दिल्ली अब इतने किलोमीटर है, फिर इतने किलोमीटर, इतने किलोमीटर है। तो होता है माइलस्टोन, इसे कितने कहते हैं मील का पत्थर। ये कहते हैं कि जो हम ग्रेजुएशन जब हम करते हैं, है ना, चाहे आपने बीए किया है, एमए किया है, और सॉरी अगर आपने बीए किया है, बीएड किया है, बीकॉम किया है, तो वो होता है ग्रेजुएशन। यानी कि जब हम ट्वेल्थ के बाद, है ना, जब हम ट्वेल्थ या प्लस टू के बाद जब हम क्या करते हैं, 3 साल या 4 साल का ग्रेजुएशन करते हैं। वैसे देखिए तकरीबन 3 साल का ग्रेजुएशन है। सो अगर हम देखिए ग्रेजुएशन कर लेते हैं, हम ग्रेजुएट हो जाते हैं, तो उससे क्या होता है कि वो हमारा एजुकेशन का एंड नहीं होता। अब देखिए आपने मान लीजिए ग्रेजुएशन कर लिया, तो ऐसा तो है नहीं है कि वहाँ पे आपकी पढ़ाई ख़त्म हो गई, आपका एजुकेशन ख़त्म हो गया। उसके बाद देखिए बहुत सारी चीज़ें निकलती हैं, आप उसके बाद पोस्ट ग्रेजुएशन कर सकते हैं, आगे जाके पीएचडी कर सकते हैं, आप कोई भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम दे सकते हैं, ऐसे करके। तो यहाँ पे कहने का ये मतलब है कि ग्रेजुएशन जो है वो ओनली माइलस्टोन है हमारी लाइफ जर्नी का, तो ये कोई एजुकेशन का एंड नहीं है। उसके बाद it is very real sense, it is the commencement time, the beginning of a new journey which will be the test the toughness of your mental and moral fibre, the efficiency of your यूनिवर्सिटी ट्रेनिंग। अब देखिए ये कहते हैं कि ग्रेजुएशन माइलस्टोन होता है हमारी ज़िंदगी का, हमारी लाइफ का, ये एजुकेशन का एंड नहीं होता। अगर हम रियल सेंस में देखें तो ये वो टाइम होता है जिसमें हमारी नई जर्नी की शुरुआत होती है, है ना। तो इससे क्या होता है, आपकी जो टफनेस होती है उसका पता चलता है, आपके मेंटल का, आपके मॉरल का, है ना। तो इससे आपकी क्या है, यूनिवर्सिटी ट्रेनिंग है। अब देखिए ये न्यू जर्नी क्यों कहते हैं। अब देखिए जैसे आपने ग्रेजुएशन कर ली, ग्रेजुएशन के बाद देखिए आप जॉब ढूंढने लगते हैं। या तो देखिए बहुत सारे गवर्नमेंट एग्ज़ाम हैं आजकल ग्रेजुएट लेवल पे हैं। अगर आप एसएससी एग्ज़ाम देते हैं वो सीजीएल है ना होता है, कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल, एसएससी है, बैंकिंग है, रेलवे है, और जितने भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम है, चाहे वो पुलिस के एग्ज़ाम एग्ज़ाम है, चाहे वो यूपीएससी है, है ना, आईएएस है, पीसीएस है, कुछ भी है, तो ये सारे एग्ज़ाम क्या है, ये आपके होते हैं ग्रेजुएशन के बाद। यानी कि देखिए आपने ग्रेजुएशन कर लिया, यहाँ पे एजुकेशन का एंड नहीं हुआ, आपको क्या करना है, उसके बाद आपकी एक नई जर्नी स्टार्ट होती है लाइफ की, जहाँ पे आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एग्ज़ाम देते हैं, उसकी तैयारी करते हैं और जो आप बनना चाहते हैं आप वो बनते हैं। सो यहाँ से क्या है, आप एक, आपकी एक नई ज़िंदगी की शुरुआत होती है। तो इसमें एफिशिएंसी किसकी है, यूनिवर्सिटी ट्रेनिंग की। तो सिंपल सी बात है कि एजुकेशन यहाँ पे ग्रेजुएशन के बाद ख़त्म नहीं होती, यहाँ से आप एक, आपकी एक नई लाइफ की शुरुआत होती है। तो यहाँ पे आपका मेंटल जो है टफनेस कितनी है ये वहाँ पे देखी जाती है। होता है ना, जैसे आपने एग्ज़ाम दिया नहीं हुआ, फिर दूसरी बार दिया, तो देखते हैं कि आप मेंटली तौर पे कितना स्ट्रांग हो। हालांकि देखिए जो Ugc net का एग्ज़ाम होता है वो देखिए किसके लिए होता है, वो होता है पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद, लेकिन ये पैराग्राफ है ग्रेजुएशन का। The new, the new experience, new problem and new situation will demand from you the exercise the qualities for the fostering of which university, which the university function. अब देखिए आपको इसमें नए एक्सपीरियंस मिलते हैं, ग्रेजुएशन के बाद नए एक्सपीरियंस मिलते हैं, नई नई प्रॉब्लम आती है, नई नई सिचुएशन आती हैं आपके सामने, है ना। सो जिससे आपकी क्वालिटी निकल के आती है, है ना, आप कितना बेहतर कर सकते हैं, कितनी क्वालिटी है वो आती है। ये किसके द्वारा है, यूनिवर्सिटी फंक्शन। अब देखिए मान लीजिए कि आपको ग्रेजुएशन के बाद कहीं भी एडमिशन लेना है, है ना, तो पोस्ट ग्रेजुएशन करना है, तो यूनिवर्सिटी देखिए जो फंक्शन है यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग क्या-क्या होता है वो आपको यहाँ पे दिखाया जाता है। तो इससे आपको क्या नया एक्सपीरियंस आता है। अभी तक आपने ग्रेजुएशन किया लेकिन पोस्ट ग्रेजुएशन करेंगे आपको नया एक्सपीरियंस मिलेगा, है ना, वो चीज़।
In a new and independent India the future will give power and responsibility to you. अब देखिए जो न्यू एंड इंडिपेंडेंट इंडिया है वो आपको नई पावर, नई शक्तियाँ और रिस्पॉन्सिबिलिटी देता है। अब देखिए इसका क्या मतलब है, इसका ये मतलब होता है, आपको देखिए मैं पैराग्राफ पढ़ के तो बता रहा हूँ, साथ में आपको मैं समझा भी रहा हूँ, है ना, आपको ऐसे ही पढ़ के समझना है। अब देखिए in a new and independent India, अब देखिए होता क्या है, जब आप ग्रेजुएशन कर लेते हैं तो देखिए कॉलेज के स्टूडेंट ही जो स्टूडेंट होते हैं वही तो आगे जाके होते हैं ना, कोई डॉक्टर बनता है, कोई आईएएस बनता है, कोई इंजीनियर बनता है। अब देखिए जो हमारा, जो हमारा न्यू एंड इंडिपेंडेंट इंडिया है, है ना, वो आपको पावर्स देगा, रिस्पॉन्सिबिलिटी देगा। मान लीजिए आपने ग्रेजुएशन किया, उसके बाद आपने आईएएस एग्ज़ाम क्लियर किया, आपने, अ, आगे जाके आपने डॉक्टर बन गए, आप इंजीनियर बन गए, है ना, आपने एसएससी किया, आपने कुछ भी किया, तो आपको गवर्नमेंट जॉब मिलती है। गवर्नमेंट आपको अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी देती है कि ताकि आप उसे आगे लेके जा सकें। The historic role of the large educated classes in the building up of free India cannot be overestimated, है ना। तो देखिए जो हिस्टोरिक रोल है, देखिए यहाँ पे क्या है, जो एजुकेटेड क्लासेस है, इनकी जो एजुकेटेड पर्सन है, है ना, देखिए एक तो होते हैं एजुकेटेड पर्सन, एक होते हैं नॉन एजुकेटेड या अनएजुकेटेड। अब देखिए जो एजुकेटेड है, है ना, एजुकेटेड जो क्लास है, उन्हें देखिए कभी ओवर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए, है ना, उन्हें कभी ओवर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए, क्योंकि देखिए जो एजुकेटेड पर्सन है वो बदलाव लाते हैं यहाँ पे, है ना, वही देखिए चेंज करते हैं ना। If a leader is one who knows where he is going, who has a firm grasp of insights and institution which have made our civilization so enduring and who can harness them for every aspect of life, it is only the university that can train man for leadership. अब देखिए जो लीडर है, अगर वो कहीं पे जाते हैं, देखिए उन्हें पता होता है कि क्या कहना है, कैसा भाषण देना है, क्या करना है आगे जाके, हमारी सभ्यता क्या है, हमारा ये क्या है, है ना। तो देखिए जब भी लीडर कहीं पे जाते हैं, आप देखिए जब भी नेता कहीं पे भी जाते हैं, किसी भी जगह पे जाते हैं किसी स्टेट की, है ना, तो वहाँ पे जाके वो भाषण देते हैं, उन्हें पता होता है कि वो पहले तैयारी करके जाते हैं कि ये चीज़ है क्या, ये राज्य है क्या, ये स्टेट है क्या, ये जगह कौन सी है, इसमें सिविलाइजेशन क्या है, है ना, तो उन्हें कैसे कैसे करना है, उन्हें ज़िंदगी के वो नए नए तरीके बताते हैं। तो देखिए ये जो चीज़ है, है ना, it is the only university that can train man for leadership. अब देखिए जो यूनिवर्सिटी है वो मैन को क्या करेगी, वो मैन को लीडरशिप के लिए तैयार करेगी। अब देखिए जो आज के ग्रेजुएट हैं वो कल के लीडर होंगे। ज़रूरी नहीं है देखिए अब जो आपको अगर लीडर बनना है, नेता बनना है, तो आपको पढ़ा लिखा होना ज़रूरी है, लेकिन होता क्या अगर पढ़ा लिखा नेता होगा तो वो देश को आगे लेके जाएगा। The university The universities are more than institution for higher learning and professional training. अब देखिए जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके पास देखिए जो हायर लर्निंग और प्रोफेशनल ट्रेनिंग होती है वहाँ पे वो करवाती है यूनिवर्सिटी, प्रोफेशनल ट्रेनिंग करवाती है, हायर लर्निंग होती है। They are called upon to educate younger generation from character and create new type of intellectual leadership. देखिए यूनिवर्सिटीज़ के द्वारा क्या होता है, आपको ट्रेनिंग दी जाती है, हायर लर्निंग दी जाती है, है ना। जो यंगर जनरेशन है, एजुकेटेड है, उन्हें देखिए जैसा वो हैं तो उनको न्यू टाइप से वो पढ़ाया जाता है, करवाया जाता है कि ताकि वो जान सके कि करना क्या है। तो यहाँ पे देखिए इसका मतलब क्या बनता है, सिंपल सी बात यहाँ पे देखिए एक बात कॉमन यहाँ पे की गई है। देखिए ग्रेजुएशन तो इन्होंने कर दिया, कुछ बच्चे सोचेंगे अभी आपको ये कि आगे जा क्वेश्चन आएगा कि बताइए इसका जो टाइटल क्या है, तो कुछ बच्चे कहेंगे ग्रेजुएशन टाइटल है। लेकिन देखिए यहाँ पे गौर करने वाली बात है, यहाँ पे देखिए बात की गई है यूनिवर्सिटी ट्रेनिंग की, यूनिवर्सिटी फंक्शन की, है ना, और यहाँ पे देखिए बात की गई है आगे यूनिवर्सिटीज़ की। तो देखिए वहाँ यहाँ पे क्या है, घूम फिर के बातें आ रही हैं। यहाँ पे देखिए यूनिवर्सिटी एजुकेशन के बारे में बात की जाती है। अब देखिए जो ग्रेजुएशन है वो भी यूनिवर्सिटी के अंडर ही आती है, है ना, इसलिए सो इसका टाइटल जो है वो क्या बनेगा ये आपको तय करना है। जब भी आप देखिए कोई चीज़ पढ़ लेते हैं आपको ये तय करना है कि उसका टाइटल बनेगा क्या। तो देखिए अभी तक हमने ये जान लिया है कि इन्होंने कहा क्या है, तो हम इसके आगे हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। आपको, आपको देखिए पहले पैरा पढ़ के मैंने बता दिया तो आपको ये समझ में आ गया होगा। अब हम आगे बात करते हैं, देखिए क्वेश्चन करते हैं। तो देखिए यहाँ में मैंने देखिए फिर से पैराग्राफ दिया है, साथ में क्वेश्चन दिया है, क्योंकि देखिए जब आपको एग्ज़ाम होगा तो आपको स्क्रॉलिंग करनी होगी साथ साथ, है ना, तो आपको ऐसा नहीं मिलेगा, आपकी जो सुविधा है आपके लिए, आपके मैंने किया है ये। तो देखिए the suitable title for the paragraph. अब देखिए सुटेबल टाइटल क्या है पैराग्राफ का, यानी कि जो हमने पैराग्राफ पढ़ा है इसका, यानी कि ये जो हमने पैराग्राफ पढ़ा था इसका टाइटल है क्या। देखिए become a graduate, graduation, university education या इंटेलेक्चुअल एजुकेशन। अब देखिए आपके हिसाब से इसका टाइटल क्या होना चाहिए कि ग्रेजुएशन है, becoming a graduate, graduation, university education या इंटेलेक्चुअल लीडरशिप। अब देखिए सभी की बात इसमें की गई है, लेकिन इसमें ज़्यादा बात, बात किसकी गई है, बेस किसका है ज़्यादा, वो आपको तय करना है। तो उसका देखिए राइट आंसर है इसका option number C, university education. अब देखिए इसका आया क्यों answer, the suitable title for this passage is university education as it talks about graduation and other aspect like functions of university education. अब देखिए यूनिवर्सिटी एजुकेशन जो है वो टाइटल सबसे सुटेबल है, क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पे क्या है, कि जो यूनिवर्सिटी एजुकेशन के अंडर, देखिए यूनिवर्सिटी एजुकेशन ने ग्रेजुएशन के बारे में बात की है, है ना, और अदर एस्पेक्ट जो हमारी लाइफ है, फंक्शन जो हमारी ज़िंदगी होती है उसके बारे में बात की गई है। यानी कि जो भी हम ज़िंदगी में सीखते हैं, चाहे ग्रेजुएशन हो चाहे ज़िंदगी में कुछ भी हो, वो हम किससे सीखते हैं? यूनिवर्सिटी एजुकेशन से सीखते हैं। तो इसका टाइटल है सी। जो बच्चे देखिए ग्रेजुएशन सोच रहे थे वो गलत था, लेकिन यूनिवर्सिटी एजुकेशन वो ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ग्रेजुएशन इज, ग्रेजुएशन क्या है? Only a stage in life journey, a degree, the end of education, या in reality only a beginning of man's journey. अब देखिए ये चारों ऑप्शन यहाँ पे आपको मैच करके देखने हैं कि इनमें से क्या है सही, ठीक है। तो अगर देखिए आपको चारों ऑप्शन देखने हैं, आपको देखिए समझ में आ चुका है ग्रेजुएशन है क्या। सो इसका देखिए राइट आंसर है ग्रेजुएशन इज ए, ठीक है, in a reality only a beginning of man's journey, option number D. अब देखिए यहाँ पे स्टार्टिंग में क्या है, यहाँ पे इन्होंने थोड़ा ट्रिक डाला हुआ है। यहाँ पे अगर आप पहला पॉइंट देखेंगे only a stage in life journey, है ना, तो देखिए यहाँ पे लिखा है graduation is only a milestone in life journey. अब बहुत सारे स्टूडेंट देखिए इसका पहला जो ऑप्शन है वो टिक कर देंगे, क्यों? यहाँ पे भी लाइफ जर्नी लिखा है, यहाँ पे भी लाइफ जर्नी लिखा है, तो बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे अपना आंसर गलत कर देंगे। लेकिन देखिए यहाँ पे उन्होंने क्या लिखा था, यहाँ पे लिखा था ये माइलस्टोन है लाइफ जर्नी का, इसके बाद क्या है आपकी जो बिगिनिंग होती है न्यू जर्नी की, है ना, आपकी जो बिगिनिंग है न्यू जर्नी की, तो इसलिए क्या है देखिए it is a reality on a beginning of man's journey. तो इसका राइट आंसर है option number D. Life journey नहीं है, ये क्या है मैंस न्यू जर्नी के लिए क्या है, ये बिगिनिंग है। सो देखिए यहाँ पे एक्सप्लेन भी किया गया है, it is clearly stated in the passage that graduation is the commencement time and the beginning of a new journey, है ना। यहाँ पे लिखा हुआ है ना, देखिए आप देखें यहाँ पे इन्हें से लेके यहाँ पे लिखा हुआ है ना ट्रेनिंग तक, आप देखिए इनको पढ़ के देखिए आपको ये पता चल जाएगा। ऐसे ही क्वेश्चन ढूंढने हैं। देखिए आपको एक बार पैराग्राफ समझ में आ गया, क्वेश्चन आपके एकदम से लगेंगे, ऐसे लगेंगे क्वेश्चन आपके पाँच के पाँच क्वेश्चन सही हो जाएंगे, दस नंबर आपके फ्री में हो जाएंगे। मैं तो आपको देखिए टाइम लेके यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ ना, साथ में एग्जाम्पल भी देता हूँ, लेकिन आपको जल्दी जल्दी पैराग्राफ पढ़ना है, इतना जल्दी भी नहीं पढ़ना, आपको समझना है, लेकिन उस हिसाब से पढ़ना है आपको वो समझ में आ जाए। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, toughness of your mental and moral fibre means. अब देखिए जो टफनेस है आपकी मेंटल मॉरल वो है क्या, strength of your mental and qualities, greatness of intellectual morality, the powers that an educated person या qualities of the mind and character. देखिए चारों में से कोई भी क्वेश्चन, सॉरी चारों में से कोई भी ऑप्शन आपको देखिए टिक करना है, आप चारों को मैच करके देखिए यहाँ से, है ना, तो आप यहाँ से इसे आसानी से पता लगा सकते हैं।
सो देखिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं आपको फिर से बताता हूँ, क्योंकि देखिए क्यों ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखिए इससे आपको एक नई चीज़ सीखने को मिलेगी। जब तक देखिए आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक आपको ये याद नहीं होगा, है ना। तो आपको ये करना ज़रूरी है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है option number A. Toughness of your mental and fibre means क्या मतलब क्या है, strength of your mental and moral qualities. देखिए एक्सप्लेनेशन भी साथ में दी गई है। As used in the passage, toughness of your mental and moral fibre means strength of your mental and moral qualities. अब देखें यहाँ पे पैसेज में क्या दी, किया दिया गया था, टफनेस, है ना। पैसेज में यहाँ पे देखिए क्या गया था, क्या दिया गया था, टफनेस दिया गया था ना, toughness of your mental and moral fibre. अब देखिए टफनेस का मीनिंग क्या है, स्ट्रेंथ। तो इन्होंने यहाँ पे टफनेस नहीं डाला, यहाँ पे इन्होंने स्ट्रेंथ डाल दिया है, तो जिसके वजह से आप कंफ्यूज मत होइएगा। तो ये इसका सही है, तो इसका मीनिंग यही है कि स्ट्रेंथ होती है ये, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको देखिए ये बिल्कुल आराम से करना है, ध्यान से करना है कि ताकि आपको ये समझ में आए, क्योंकि देखिए अगर आप इसे अच्छे से नहीं करेंगे तो आपको ये समझ में नहीं आएगा। सो ज़रूरी है कि आप इसे अच्छे से करिए, ध्यान से करिए। अगर आपको लगता है कि हाँ ये कहीं पे गलत हो रहा है तो आप उसे फिर से वहाँ पे देखिए क्लिक कर सकते हैं, तो आपका ये आसानी से सही हो जाएगा। सो फ्रेंड्स देख लीजिए, आपने पैराग्राफ देखिए पढ़ा है तो आपको इसमें पता होगा, है ना। साथ में पैराग्राफ दिया हुआ है मैंने, तो आप इसमें देखिए आसानी से देख सकते हैं। सो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following function are performed by universities. अब देखिए यूनिवर्सिटी के कौन से कौन से फंक्शन है, help in higher and professional education, form character और डेवलप लीडरशिप क्वालिटी या all of the above. So देखिए ये जो है ये है क्या, तो आपको इसमें ढूंढना है। यानी कि देखिए आपको मैंने बताया था जैसे यूनिवर्सिटी एजुकेशन है वो देखिए लीडर को भी बनाती है, वो करेक्टर को भी फॉर्म करती है, सारी चीज़ें क्या है यूनिवर्सिटी से, से ही आती है, तो आपको सुटेबल यहाँ पे देखना है। सो देखिए इसका राइट आंसर है D, all of the above. देखिए जो यूनिवर्सिटी एजुकेशन है वो देखिए हायर एंड प्रोफेशनल एजुकेशन भी बनाती है, है ना, फॉर्म करेक्टर, करेक्टर भी बनाती है, लीडरशिप क्वालिटी भी डेवलप करती है, और ये सभी चीज़ें इसमें आती हैं। देखिए it is the given in the passage that the universities are more than institution for higher learning and professional training. They are called upon to educate younger generation form Character and create new types of intellectual leadership. So universities perform all of above said functions, है ना। तो ये देखिए बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आती हैं, ठीक है। आप देखिए यहाँ पे अगर हम यहाँ से बात करें इफ़ ए लीडर से लेके आप देखिए यहाँ तक ये पूरा इसमें दिया गया है। ये करेक्टर भी फॉर्म करती है, है ना। ये बहुत देखिए यहाँ पे लीडरशिप भी बनाती है ये, है ना। तो ये करेक्टर भी फॉर्म यहाँ पे करती है। तो बहुत सारे देखिए ये सारी चीज़ें इसमें आ जाती हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा last question, which of the following suits best as the meaning of foster as use in the passage. अब देखिए फोस्टर का मीनिंग क्या है जो पैसेज में दिया है। फोस्टर का मीनिंग क्या है, देखिए कल्टीवेट है, एडवांस है, टर्मिनेट है या पोटेंशियल है। फोस्टर का मीनिंग क्या है पैसेज में जो दिया गया है, है ना। आपको देखिए अच्छे से देखना है, ध्यान से देखना है तो आप इसे अच्छे से देख पाएंगे। तो देखिए ऐसे ही वोकेबलरी के जो मीनिंग मैंने आपको देखिए जो पहला इसमें जो बताया था ना, जो टिप्स एंड ट्रिक्स मैंने आपको देखिए पहले ही बता दिया था कि आपको इसमें वोकेबलरी वो पूछते हैं, तो आपको ये पता होना चाहिए कि इसके मीनिंग है क्या, है ना। तो आप इसे आसानी से कर सकते हैं। सो देखिए इसका आंसर है cultivate. As per the passage foster means the cultivate. अब देखिए पैसेज के अकॉर्डिंग क्या है, फोस्टर का मीनिंग क्या है, कल्टीवेट, है ना। It is used in the context that the exercise of qualities for the fostering of which the university function. It implies here that the university cultivate those qualities. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो देखिए सभी जो क्वालिटी है, जितने भी क्वालिटी है एक इंसान के अंदर, एक एजुकेटेड पर्सन के अंदर, वो कहाँ से आती है, यूनिवर्सिटी के द्वारा। इनकी यूनिवर्सिटी कल्टीवेट करती है। जैसे देखिए किसान कल्टीवेट करता है ना फसल को अपने खेतों में, तो ऐसे देखिए यूनिवर्सिटी जो है वो क्वालिटीज़ कल्टीवेट करती है, क्वालिटी उगाती है किसके अंदर, एजुकेटेड पर्सन के अंदर। सो देखिए ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है ज़्यादा, है ना। आपको देखिए यहाँ पे लिखा है ना, जैसे आप देखिए द न्यू एक्सपीरियंस, यहाँ पे लिखा है ना देखिए सबसे ऊपर, the new experience, new problem and the new situation will demand for the exercise of qualities and fostering. अब देखिए इसका मीनिंग पूछा गया था, फोस्टरिंग का मीनिंग क्या है, फोस्टरिंग विच यूनिवर्सिटी फंक्शंस, है ना। देखिए न्यू एक्सपीरियंस आएंगे, न्यू प्रॉब्लम्स आएंगी, न्यू सिचुएशन आएंगी, ये सारी चीज़ें क्वालिटी आएंगी, किसके द्वारा आएगी, यूनिवर्सिटी फंक्शन के द्वारा। तो कल्टीवेट का मतलब क्या हुआ कि यूनिवर्सिटी के द्वारा सारी चीज़ें आ रही हैं। सो देखिए ये था एक पैसेज। आप देखिए ये पैसेज बहुत आसान था, एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा आसान आते हैं, कई बार टफ भी आ जाता है, लेकिन जैसे भी आए आपको करना तो है ही है। फॉर उसके लिए देखिए आपको सबसे बढ़िया तरीका यही है कि पहले आप पैराग्राफ को अच्छी तरह से पढ़िए, थोड़ा सा जल्दी पढ़िए कि ताकि आपके समझ में आए, उसके बाद आप आसानी से कर सकते हैं। सो देखिए यहाँ पे हमने पैराग्राफ आसानी से पढ़ा तो फटाफट इसके आंसर यहाँ पे आ गए। सो।